हाय दोस्तों, T for channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आप अपने mobile फ़ोन में number को कैसे आप save कर सकते हैं या number को कैसे आप add कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों कैसे करना है सीखते हैं। दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, नीचे आपको एक कॉलर वाला आइकन दिखता होगा जहाँ से आप किसी को कॉल करते हैं या फिर फ़ोन लगाते हैं, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे दोस्तों आप इसमें क्लिक करते हैं, अब यहाँ पे आपको जिन जिन लोगों को आपने कॉल किया हुआ रहता है वो आपको शो होगा, या फिर जिन लोगों ने आपको कॉल किया हुआ था उस उनका number आपको शो होगा। लेकिन आपको तो किसी का number add करना है, तो उसके लिए क्या करना है, नीचे ध्यान दीजिएगा। पहला ऑप्शन है फेवरेट्स का, दूसरा है रिसेंट का और तीसरा number है आपको कॉन्टैक्ट्स का। तो ये जो कॉन्टैक्ट्स वाला ऑप्शन है दोस्तों, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जिस दोस्तों आप कॉन्टैक्ट्स में क्लिक करते हैं, अब यहाँ पे उन लोगों का कॉन्टैक्ट्स add है जिन लोगों का number आपने नाम के साथ add करके रखा है या save करके रखा है। तो अब यहाँ पे अगर आपने नहीं number को add करके किसी का रखा होगा तो ये पेज जो है बिल्कुल ही सादा और ब्लैंक आपको दिखेगा। तो आपको number add करने के लिए क्या करना है, आपको सबसे टॉप में देखिएगा यहाँ पे लिखा हुआ है क्रिएट न्यू कॉन्टैक्ट्स, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे, अब यहाँ से ध्यान से समझना है, यहाँ पे ऊपर में आपको ईमेल आईडी शो हो रहा है, तो इसके ऊपर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके अपने mobile फ़ोन में जितने भी ईमेल आईडी add हैं वो सारा यहाँ पे शो होंगे। लेकिन आपको ईमेल आईडी में अगर आपको number save करना है तो ईमेल आईडी सेलेक्ट कीजिएगा, और अगर आपको यानी कि डिवाइस में save करना है तो डिवाइस भी यहाँ पे लिखा हुआ है नीचे की तरफ। उसके बाद आपको सिम वन में save करना है तो सिम वन का भी ऑप्शन आपको रहेगा। अगर आपके mobile में सिम टू लगा हुआ रहेगा तो उसका भी ऑप्शन आपको शो होंगे। तो आपको किस चीज़ में आपका number save करना है यहाँ से सबसे पहले उसको सेलेक्ट करना है। तो चलिए हमने सिम वन में सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे ऊपर में देखिए सिम वन हमारा इसमें save होगा। अब यहाँ पे उसका नाम लिखना है जिसका number आपको save करना है। तो चलिए हम यहाँ पे लिख लेते हैं, एक डमी नेम हम दे देते हैं रामू। उसके बाद नीचे फ़ोन का ऑप्शन है, फ़ोन के ऑप्शन में उसका phone number आपको डाल देना है। और डालने के बाद यहाँ पे ऊपर में ध्यान दीजिए, ऊपर में save का ऑप्शन है, इसके ऊपर अब आप क्लिक करेंगे तो ये रामू नाम का number आपके mobile में save हो गया। तो उसको चेक करने के लिए यहाँ पे जो सर्च वाला ऑप्शन है इसमें जब आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको नाम लिखेगा और ये नाम आ गया, save हो गया। तो दोस्तों इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं या देख सकते हैं या फिर number को save कर सकते हैं, add कर सकते हैं mobile में। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।